हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो इस बरसात के मौसम में अगर आपका भी मन है कि गर्मा गर्म चाय के साथ में बहुत ही Crispy सी पकौड़ी आपको मिल जाए तो आप इस recipe को ट्राई कर सकते हैं। देखिए, मैंने इसके अंदर ना कोई चावल का आटा ऐड किया है, ना ही कोई बेकिंग सोडा ऐड किया है और गर्मा गर्म चाय के साथ ही मैंने ये कुरकुरी सी पकौड़ी की recipe ट्राई की है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और बरसात का आनंद उठाइए। चलिए शुरू करते हैं फटाफट से आज की इस recipe को। तो पकौड़ियाँ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलू बहुत ज़्यादा बड़े ना लें, इस तरह से थोड़ा लंबाई में है तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा बड़े ना लें। आलू को मैंने अच्छे से धो लिया, उसके बाद मैंने इसको छील लिया है। छीलने के बाद में आपको इस तरीके से इसको पानी के अंदर कट कर लेना है। गोल और पतले पीस में आप इसको कट कीजिए, ज़्यादा मोटे पीस अगर आप इसके कट करते हैं तो इसे पकने में ज़्यादा टाइम लग जाता है, इससे आपकी जो पकौड़ियाँ हैं वो ऊपर से जल सकती हैं। तो इस तरीके से आप इसको काट कर तैयार कर लीजिए। आप चाहें तो इसको चिप्स बनाने वाली मशीन से भी काट सकती हैं। ये देखिए, आलू को मैंने अच्छे से काट कर तैयार कर लिया है, एकदम गोल गोल पीस कट कर तैयार हुए हैं। तो एक बार आप इसको पानी से अच्छे से धो लें और उसके बाद में दोबारा से इसके अंदर पानी डालकर रख दें। इस तरीके से इसके अंदर का जो एक्स्ट्रा स्टार्च है वो निकल जाता है। इससे आपकी जो पकौड़ी है वो ज़्यादा Crispy बनकर तैयार होती हैं और इसे पानी के अंदर रखने से आपके जो आलू हैं वो काले नहीं पड़ेंगे। अब आलू को साइड में रखते हैं और इसके लिए बैटर बनाकर तैयार करेंगे। बैटर बनाने के लिए मैंने एक मिक्सिंग बाउल के अंदर यहाँ पर ये सवा कप बेसन लिया है, यानी एक कप प्लस एक चौथाई कप। स्वाद अनुसार नमक डाल दें। मैंने एक छोटा चम्मच नमक ऐड किया है, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड किया है, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच मैंने इसके अंदर ये चाट मसाला ऐड किया। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो यहाँ पर आप इसके अंदर जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और अमचूर पाउडर डाल सकते हो। साथ ही मैं इसके अंदर डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी पाउडर, केवल एक तिहाई चम्मच मैंने ऐड किया है। ये डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको थोड़ा कलर अच्छा देना है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। सभी सूखी सामग्री को एक बार अच्छे से मिला लें और थोड़ा-थोड़ा करके आप इसके अंदर पानी डालकर इस तरीके से इसका बैटर तैयार कर लीजिए। आपको इसका जो बैटर बनाना है वो बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं बनाना है और एकदम पानी की तरह लिक्विड भी नहीं बनाना है ताकि वो आलू के ऊपर चिपके ही ना। तो अभी इस तरीके से आप इसको चेक कर सकते हैं कि आपकी जो स्पून है उसके पीछे वो चिपक रहा है नहीं चिपक रहा है। देखिए, इस तरीके से आलू के पीस को लीजिए और उससे भी आप इसको इस तरीके से चेक कर सकते हो कि आलू के पीस के ऊपर ये चिपकता है नहीं चिपकता है। अभी के लिए बैटर एकदम परफेक्ट दिखाई दे रहा है, तो मैं इसको ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखती हूँ। बाद में हमें ज़रूरत लगेगी तो हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं बैटर पहले से थोड़ा थिक हो चुका है। इस तरीके से आप आलू के पीस से इस तरीके से भी इसको चेक कर सकती हैं। देखिए, पीस के ऊपर ये अच्छे से चिपक नहीं रहा है और जैसे ही आप इसको देख रहे हैं कि नीचे जो ड्रॉप जा रही है वो एकदम थिक बन के जा रही है। तो थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी और ऐड कर देंगे। मेरा यहाँ पर एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड हुआ है।
आलू के पीस के ऊपर से इस तरीके से लिक्विडी सा होकर थोड़ा टपकना भी चाहिए और पीस के ऊपर ये थोड़ा चिपका भी रहे, तो इस तरीके का बैटर आपका एकदम परफेक्ट है। आलू को पानी से निकाल लें। अब यहाँ पर मैंने पकौड़ियों को तलने के लिए तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। सबसे पहले आपको तेल को मीडियम गर्म कर लेना है। इस तरीके से थोड़ा सा बैटर डालकर आप इसको चेक कर लीजिए कि आपका जो ड्रॉप है इस तरीके से नीचे कढ़ाई के अंदर नहीं बैठा है, वो तुरंत उठकर ऊपर आ गया है। तो आपका तेल एकदम परफेक्ट है पकौड़ियों को तलने के लिए। अब हम इसके अंदर पकौड़ियाँ ऐड करेंगे, लेकिन इससे पहले आपको क्या करना है, कढ़ाई से एक बड़ा चम्मच तेल लीजिए, गरम गरम तेल लेना है आपको। इस तरीके से बैटर के अंदर डालकर उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे आपकी जो पकौड़ियाँ बनेंगी ना तो वो ज़्यादा तेल को सोख करेंगी, इसके साथ ही आपकी जो पकौड़ियाँ हैं वो अच्छी Crispy बनकर तैयार होंगी। तो इस तरीके से आप बैटर के अंदर अपने आलू के पीस को डिप कीजिए, उसका जो एक्स्ट्रा बैटर है उसको वापसी आप बाउल के अंदर टपका दें और इस तरीके से कढ़ाई के अंदर आप अपनी पकौड़ी को डालते जाइए। अगर ठंडे तेल के अंदर आप कभी भी पकौड़ियाँ डालते हैं तो जो आपका बैटर है, पकौड़ी के ऊपर जो बैटर चिपका हुआ है वो नीचे कढ़ाई के अंदर चिपक जाएगा और इस तरीके से आलू के पीस के ऊपर से आपका जो बैटर है वो हट जाएगा। अगर गर्म तेल के अंदर पकौड़ियों को डालते हैं तो क्या होता है कि वो जल्दी से पक जाती है, ऊपर से वो एकदम Crispy हो जाती है, लेकिन अंदर से जो आलू का पीस है वो कच्चा रहेगा। तो मीडियम गर्म तेल के अंदर आपको पकौड़ियों को डालना है। उसके बाद भी गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखें और इसे उलट पलट कर दोनों ओर से Crispy होने तक फ्राई कर लीजिए। अगर आपके पास ज़्यादा समय नहीं है कि भाई कभी भी आपके घर पर ज़्यादा गेस्ट आ रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि आप आलू की पकौड़ी को फ्राई करके रख लीजिए। उसे मीडियम फ्लेम पर थोड़ा आधा फ्राई कीजिए, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। उसके बाद में जब भी आपके घर पर गेस्ट आ जाते हैं तो उसके बाद आप हाई फ्लेम पर सारी पकौड़ी को एक साथ डाल दीजिए। हाई फ्लेम पर, और तेल भी एकदम तेज़ गर्म होना चाहिए। सारी पकौड़ियों को एक साथ डाल दीजिए और एक मिनट के अंदर वो अच्छे से फ्राई हो जाती हैं। उसके बाद में आप इसको कढ़ाई से निकाल सकते हैं। इस तरीके से भी आप पकौड़ी को फ्राई कर सकते हैं, मिनटों में आपकी पकौड़ियाँ तैयार हो जाएंगी। यहाँ पर आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं कितनी ज़्यादा Crispy हमारी पकौड़ी तैयार हुई हैं। तो आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ में इंजॉय कीजिए। आशा करती हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ नीचे लाइक बटन को ज़रूर दबाइए और आलू की Crispy पकौड़ी को ज़रूर ट्राई करके देखिए। ट्राई करने के बाद में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये पकौड़ियाँ कैसी बनकर तैयार हुई। तो मौसम का मज़ा ज़रूर उठाएं, इस तरीके से आप पकौड़ी बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इसी तरह की और भी मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए Monika's kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल बटन को ज़रूर दबाइए। इससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आएगी और ये सब आपके लिए बिल्कुल फ्री है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलती हूँ नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।